हैलो श्ट्टेटेंट, वेलकम बैक टू अनेतुदी सिंग लेक्षिर चैनल आज की इस वीडियो में आपको कच्छा बारा भावतिक विज्ञान यानि की फिजिक्स से 23 के अध्याय एक से वैदुद आबेश तथा छेतर से आठ इंपोर्टेंट टॉपिक, आठ बहुत ही महत्पूर्ण आती महत्पूर्ण टॉपिक बताने वाला हूँ जो की आपके वैदुद छेतर था छेतर चैप्टर नमर एक से होंगे और हमारे चेप्टर नमर एक, आठ नमर का आता है, आप सभी को पता होगा या भी नहीं पता है तो आठ नमर का इस चेप्टर से कुश्चन आते हैं, वो कुश्चन कुछ भी हो सकते हैं, वो थेोरी भी हो सकती है और numericals भी हो सकते हैं ठीक है लेकिन इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं आएगा जो मैं आज आपको 8 important topic बताऊंगा अगर आप ए 8 important topic को complete कर लेते हैं तो इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं आने वाला देख लिए यहां पर लिखा भी हो आए इसके बाहर कुछ भी नहीं केवल इतना पढ़ लिजे तो आपको पूरे 8 के 8 नंबर इस chapter से मिल जाएंगे और मैं ऐसी हर chapter की वीडियो हर subject की वीडियो आपको लाऊंगा तो आप please चैनल को subscribe कर लिए ठीक है अब की बार physics में 90% पार अगर आप भी 90% physics में पार करना चाहते हैं तो इस तरह की वीडियो आपको पूरी देखनी पड़ेगी और सभी topic आपको complete करने पड़ेंगे कितने topic आपको की सद्ध्यायम पढ़ने हैं मैं पूरा detail में बताने वाला हूं ठीक है आज मैं आपको chapter नंबर एक बैदियो तावे सत अचेतर का बताऊंगा और अगली वीडियो में दूसरे chapter का बता rating और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी और समझाती है तो comment करना कुछ भी आप comment कर सकते है और हाँ जिस भी video आपको कठीन लगता हो जिस भी topic आपको कठीन लगता हो वहाँ पर आप comment कीजिए मैं आपको उसको अच्छे समझाने कोसिस करूँगा और जो भी topic पर आपके वीडियो लाने की पूरी कोसिस करूँगा ठीक है और आपको एक दिन के अंदर आपको वीडियो मिल जाएगी ठीक है करना क्या आपको वीडियो को स्टार्टिंग से लेका पूरा लास्ट तक देखना है और इसकिप बिल्कुल भी नहीं करना है अगर आप करोगे तो आपके टोपिक मिस हो जाएंगे ठीक है तो बिल्कुल भी इसकिप मत कीजिएगा तो बिना टाइम बेस्ट कीए होएको टोपिक को सुरू करते हैं कौन कौन से टोपिक आपको पढ़ना है और पूरे आपके आठ नंबर मिलने वाले हैं से ठीक है तो आप लोग यहां पर देखिए हमारा चेप्टर नंबर वन बैदुत आभिस्टत अच्छेत्र फिजिक्स के हमारा टॉपिक जो है टॉपिक नंबर वन है हमारा कूलाम का बैदुत बलसंबंधी नियम ठीक है वहां पर आप लिंक पर क्लिक करके इस वीडियो को अच्छे देख लिजिए आपका यह टॉपिक अभी ही क्लियर हो जाएगा ठीक है आपको ऐसे क्लियर करने ठीक है अगला हमारा टॉपिक जो की बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है आप है देखिए वैद्यू तो फ्लक्स ठीक है वैसे तो मैंने गौस के नियम के बीच में इसको बताया हुआ है लेकिन अगर आपको इसको separate वीडियो आपको चाहिए तो वीडियो आपकी coming soon में लगी हुई है बहुत ही जल्दी upload कर दी जाएगी वीडियो बन चुकी है upload करने का time बस निशिद करना है कि किस time आपको upload करना है वैसे मेरी वीडियो आप हमेसा ध्यान रखिए साथ पीयम साथ बजे साम को साम साथ बजे मेरी वीडियो upload होती है तो साम साथ बजे आप वीडियो को एक बार चिक कर लिया कर या फिर आप notification आण welcome on रखिए आपको वहाँ से notification मिल जाए जब मेरी वीडियो upload हो जाएगी ठीक है यह हमारा topic बैद्वित फ्रक्स important बहुत ही है 13, 15, 16, 19 में पूचा जा जुगा है ठीक है वीडियो आपकी comment scene में लगी हुई है आपको करना क्या है वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओल पर सट कर रखना है ताकि मेरी वीडियो जब भी आप upload की जाए तो आपको सबसे पहले नोग टीप करशन मिल जाए और वहाँ पर आप वीडियो देख पाए ठीक है तो ये भी टोपिक आपका क्लियर हो जाएगा बिलकुल ठीक है इसके बाद हमारा अगला टोपिक है जो टोपिक नमबर थ्री है हमारा अच्छी इस्थिति में बैदुच छेतर की तीवरता ये भी बेरी इंपोर्टेंट टोपिक है ठीक है तो करना कि आपको वही जिच करनी सब्सक्राइब कर लेना is डत्मोट टो चल्देज जल्दी सब्सक्राइब करको तो अब बेल आइकन को ओल प्रिशेट कर लो ताकि मेरी जब भी वीडियो अफ्लोड हो नेवर्टिपक णा आपको सब से पहले मिल सगे ठीक है टॉपिक नमबर हो यहां पर देखिए आप वैदुत दुई धुरू की निरची रेखा पर इस्थित बिंद उपर वैदुत छेत्र की तीप्रता यह भी इंपोर्टन टॉपिक है ठीक है ग्यारा बारा पंदरा अठारा और वाइस में पूछा जा चुका है ठीक है वीडियो क सब्सक्राइब बहुत इसमें कम है आपको जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करके मेरे उसमें मेरी टीम में जुड़ जाना है जितना जल्दी आप जुड़ जाएंगे उतना जल्दी आपको फायदा होगा यहां पर आपको सब्सक्राइब कर लेना है और विल आइकन को ओल set कर लेना है ताकि मेरी अगली वीडियो को नोटिफिक न आपको सबसे पहले मिल सके और सभी वीडियो आप कुछ समझ सकते हैं कि बहुत ज़्यादा important है आपके यहाँ पर यहाँ से आपके आठ नमबर आने वाले हैं ठीक है अगला हमारा टॉपिक है टॉपिक नमबर फाइफ यहाँ पर देखिए गौस की प्रमिय बहुत very important टॉपिक दिक है 16, 17, 18, 16, 17, 18, 20 में पूँचा जा चुगा है टॉपिक इससे पहले तो discussion में जाएए वहाँ पर इसका link दिया हुआ है वहाँ से आप यह अपनी टॉपिक अभी अभी के अभी clear कर लिए एक दम बिल्कुल ठीक है अभी के अभी हो सकता है यही आपका आठ नमबर के पूंच लिए जाए जाए बोड़िक जादी आप इसको clear करिए ठीक है कुलाम का नियम और गौस का नियम बहुत जादे important topic है आठ में से यह दो topic की इससे भी जादे important है ठीक है तो आप इनको जल्ली जल्ली clear कर लिए ठीक है और एक बात मैंने बैदुत flux को गौस की प्रमे के अंदर समझाया हुआ है तो आप वहाँ से topic को clear कर सकते हैं तो वहाँ से बैदुत flux topic आपका clear हो जागा ठीक है उसकी मैं separate video बना दूंगा coming soon में ओ भी लगी हुई है आप जल्ली चैनल को subscribe कर लिए ठीक है अगला हमारा topic है अनन्द लंबाई के समान रूप से आबेसित सीधे तार के निकट बैदुत छेतर की तीपरता का बिंजक गौस की प्रमे की सहाथा से प्राप्त की जिए ठीक है अगर आपको जब पहले गौस प्रमे आती होगी जब ही आप ये question आप solve कर पाएंगे मतलब इसको आप लगा पाएंगे इसका बिंजक प्राप्त कर पाएंगे ठीक है तो आपको सबसे पहले description में चेक करना है वहाँ पर link में click करना है और गौस के नियम को देखना है ठीक है अच्छे से देखना है skip नहीं करना है ये बाली वीडियो आप में separate बना दूंगा इसकी वी बार कर रहा हूँ आप जल्दी से काम कर लीजे ठीक है अगला मेरा topic है topic number 7 गौस के नियम का उपयोग करके एक समान आबेसित अनन्त समतल चादर के कारण विद्दुत छेत्र ग्यात करो ठीक है आपको यहाँ पर वैद्दुत छेत्र ग्यात करना है ठीक है बहुत ही simple वीड वीडियो आ सकती है और हाँ आप मैं फिर से डीवेट कर रहा हूँ साम साथ बजे ही वीडियो अप्लोड होती है तो जल्दी जल्दी आप देख लिया करें साम साथ बजे एक बार चनल को चेक कर लिया करें ठीक है आगला हमारा topic number 8 और इस वीडियो का एकदम last topic topic number 8 है ठीक ह इसकी वीडियो भी मैं आपको बहुत जल्दी प्रोवाइड कर आने माला हूँ आपको करना क्या है चैनल को subscribe करना है subscribe करना अवेल अगर को always set करना है जब भी आपको एक वीडियो मिल पाएगी ठीक है यह वीडियो बहुत ही simple भाशा में होगी और इसके लिए आपको क्या ज बता है ना अगर आप यह आठ टोपिक अच्छे से repeat और तयार कर लेते हैं learn कर लेते हैं तो आपके और आठ टोपिक से आठ नमबर मतलब एक टोपिक से एक नमबर ठीक है आठ टोपिक से आठ नमबर कोई भी टोपिक आ सकता है और आठ से पांच नमबर को हो आ जाएगा इ लिएकना आप समझ लीजे, आना ही है, क्योंगे आठ नमबर का topic आएगा कोई न कोई ठीक है? यह होगा हिंदी के most important मैं question बताने वाला हूं objective type हिंदी साहित के जो की 10 number के आते हैं उनको clear करने वाला हूं अगली वीडियो में या फिर मेरी अगली वीडियो होने वाली है chapter number 2 में कितने important topic है उसकी वीडियो में बनाने वाला हूं ठीक है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए अगली वीडियो का इंतजार किजिए तब तक लिए गुड़ वै